सीर टेक्नलोजी के नेक्स लेक्चर में हम कुछ डेफिनेशन करेंगे सबसे पहली डेफिनेशन हम लोग करेंगे रॉगिंग तो रॉगिंग को हम लोग इस प्रकार से प्रिबाशित कर सकते हैं आफ परकार पौदों को पुश्पन से पहले ही रोगिंग के द्वारा हटा देना चाहिए ऐसा क्यों करते हैं ताकि वे परागन ने कर सकें इसके लिए परशिक्षित व्यक्ती का नियमित प्रेवेक्षन आवशक है यह है रिनात्मक वरन का उधारन है तो रोगिंग क्या है एक तरह का रिनात्मक वरन है या नेगिटिव सेलेक्षन है इसको एंगलिश में किस परकार से पर भाशित करेंगे तो रोगिंग क्या है इसको हम लोग फ्लोचार्ट से समझते हैं तो इस डियागराम के अंदर आप देख सकते हो यह फसल खेथ है इस खेथ के अंदर ओफ परकार के जो पौदे होते हैं उनको अगर हम फील्ड से हटा रहते हैं तो यह प्रकरिया क्या कैलाती है रोगिंग कैलाती है इसको इंग्लेश में देखें, तो यह we cuánt field है, इस crop field के अंदर crop plants के साथ-साथ off-type plants भी होते हैं, अगर हम इन off-type plants को field से हटा रेते हैं या remove कर देते हैं, तो यह process क्या कहलाता है? rogging कहलाता है. उसके पार next definition हम लोग करेंगे, उन्मूलन या eradication. तो इसको किस प्रकार से हम लोग प्रभाशित कर सकते हैं तो रोगी पौधे को प्लास्टिक के थैले में बंद करके उखारना और खेत के बाहर ले जाकर जला देना या मिट्टी में दबा देना उनमूलन कहलाता है इंग्लिश में इसको कैसे डिफाइन करेंगे तो इसको हम लोग टाइग्राम से समझ सकते हैं यह मान लिजी फसल खेत है इसके अंदर मान लिजी यह एक औफ प्रकार का पौदा है जब हम इस औफ प्रकार के पौदे को बिना प्लास्टिक बैग के अगर हम बाहर इसको लेके जाते हैं तो इसके उपर जो भी पैथोजन यानि रोग जनक वगरा या इसके जो बिजानों वगरा उपस्तित होते हैं तो वो अन्या पौदों पर भी फैल सकते हैं क्योंकि अन्या पौदों के समपर्क में भी आ सकता है यह पौदा इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इस ओफ परकार के पौदे को प्लास्टिक के बैग के अंदर या थैले के अंदर इसको पहले बंद कर लेते हैं, बंद करने के बाद फिर इसकी अपरोटिंग करते हैं, मतलब इसको उखारते हैं इस पौदे को, और फिर इस प्लास्टिक बैग के अंदर crop plants के साथ-साथ off-type plants भी होते हैं यह जो off-type plants हैं इस off-type plants को जब हम field के बाहर लेकर जाते हैं तो हो सकता है इस off-type plants के उपर जो भी fungal spore वगरा हो या pathogen वगरा हो वो other plant के contact में भी आ सकते हैं healthy plant के contact में भी आ सकते हैं तो उनको वो infect कर सकते हैं ठीक है इसलिए हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले soft-type plants को एक plastic bag से cover कर लेते हैं cover करने के बाद फिर इसकी up-rooting की जाती है soft-type next definition हम लोग करेंगे निराई-गुडाई या जिसको hoeing भी कहा जाता है तो hoeing में हम लोग क्या करते हैं नुकिले औजार के उपयोग से खेत की मर्दा को खोदना और करपतवारों को निकालने की प्रक्रिया को निराई-गुडाई कहते हैं तो इसका मतलब यह है कि rogging और hoeing जो है यह दोनों अलग-अलग process है English में इसको कैसे refine करेंगे the process of digging the soil of the field and removing weeds using weeded tools is called hoeing तो निराई-गुडाई क्या है भी इसमें हम लोग नुकिले औजार का उपयोग करते हैं इसमें नुकिले औजार के उपयोग से हम लोग करते हैं और जो खर्पतवारे होती हैं, उनको हटा दिये जाता है, फील्ड से, तो यह जो प्रोसेस है, वो कहलाता है, निराई गुडाई कहलाता है, तो होइं क्या चीज़ है भी, यूज ऑफ शार्प इंस्टुमेंट, तो उसमें शार्प ओजार जो है, उपकरन जो है, या इंस्ट या क्वारेंटीन, तो क्वारेंटीन को हिंदी में किस प्रकार से परिभाशित कर सकते हैं, तो बाहर से आयात हुए बीजों, प्रवर्धों वे पादप उत्पादों का रोग, कीट वे खर्पतवारों से मुक्त होना, सुनिश्चित करने की प्रक्रिया को पादप तो इस डियागराम के अंदर आप देख सकते हो, यह माल लेजिए इंडिया का मैप है, और इंडिया में न्यू डेली के अंदर एक क्वारेंटीन सेंटर या हम कह सकते हैं, संगरोध के अंदर बना हुआ है, जिसको NBPGR कहते हैं, इसकी फिलफों हम लोग आगे देखेंगे तो सबसे पहले जो भी पादपुतपाद किसी विदेश से या दूसरी कंट्री से या दूसरे देश से जो भी पादपुतपाद जो है, वो लाया जाता है इंडिया के अंदर या भारत के अंदर, तो कौन सा पादपुतपाद हो सकता है, या तो बीज हो सकते हैं, पौदे क में एंटर करवाया जाता है, तो सबसे पहले इसको New Delhi NBPGR पर ले जाया जाता है, NBPGR एक संगरोध के अंदर है, जहां पर क्या किया जाता है, चेकिंग की जाती है, किसकी इस पादपुतपाद की, इस पादपुतपाद की अंदर ये देखा जाता है, कि कोई रोग जनक तो नहीं आ गया है बाहर से, या कोई नई खरपतवार के बीच तो नहीं आ गए है, तो अगर इसमें उपस्थित हो, कोई भी इन तीनों में से रोग कीट या खरपतवार, इन तीनों में से अगर कोई भी पादपुतपाद की अंदर उपस्थित हो, तो फिर इसको रिजेक्ट और फिर इस पादपुतपाद को वित्रण या इसका कर दी जाता है फार्मर्स या किसानों के अंदर इंग्लिश में इसको किस प्रकार से डिफान करेंगे क्वारंटीन को इसके लिए एक एक बनाया गया था इसकी फिल्फरम आप से पुछी जा सकते है इसके इंडिया का मैप है अल्मूस्ट तो कोई भी प्लांट प्रड़क्ट हम लोग फॉरण कंट्री से अगर अब नहुत लाना चाते हैं इंटर करवाना चाते हैं इंडिया के अंदर तो प्लांट प्रड़क्ट कोई भी हो सकता है प्लांट के सीट्स हो सकते हैं या प्लांट के प्रपीगों सो सकते हैं तो इंडिया में न्यू टैली में एक क्वारिंटीन सेंटर बना हुआ है जिसको बोलते हैं NBPGR इसकी फ्रूख़ों हम लोग आगे देखेंगे तो NBPGR न्यू टैली में इस प्लांट प्रड़क्ट की चेकिंग की जाती है कोई डिजीज स्पोर तो इस प्लांट प्रड़क्ट में नहीं है या कोई अन्यू इंसेक्ट के एग्स तो नहीं है इस प्लांट प्रड़क्ट के अंदर या फिर किसी वीड के सीड्स तो नहीं है इस न्यू प्लांट प्रड़क्ट के अंदर अगर इन तीनों में से कोई भी इंडिया के अंधर बहुत है इंडिया के अंदर अगर भारत में लोग बात करें तो चार पादप संगरोध के अंदर बने हूए हैं इंडिया के अंदर four plant quarantine centers वो develop किये गए हैं तो इसके अंदर इनके नाम आपको धहन में रहने हैं प्लांट स्पीसिस पर पार्भ जाती यह उनका जो कौरेंटीन है यह वह NBPGR न्युटैली पर क्या जाता है तो नैशनल बीरो आफ प्लांट जेनेटिक रिसॉर्सस जो है यह आपको ध्यान में रखना है इसके फौर्म इसको इस पर कॉश्चन आता है दूसरा सेंटर है FRI या FRI बोल देते हैं इसको दहरादून के अंदर है इसके फ्रूपम आपको धान में रखनी है Forest Research Institute दहरादून के अंदर है और यहाँ पर जो वरक्ष होते हैं यानि कि जो forest trees होते हैं उनका जो quarantine है वो यहाँ पर किया जाता है तीसरा है IBS यानि Indian Botanical Survey यह कहाँ पर है कॉलकाटा के अंदर है और यहाँ पर अधर जो plants होते हैं अन्य जो पौदे होते हैं उनके लिए यहाँ पर quarantine या इनका जो संग्रोध है वो किया जाता है उसके बाद fourth है DPPQS इसकी full form आपसे कुछी जा सकती है Directorate of Plant Protection, Quarantine and Storage यह कहाँ पर है फ्रीदाबाद हर्याना के अंदर है और यहाँ पर जो हद्य समगरी के लिए यानि कि जो food material है उसके उसे related जो भी products आते हैं या उतपाद आते हैं उनका यहाँ पर संग्रोध या quarantine जो है को किया जाता है तो चार संग्रोध के अंदर है या four quarantine centers है जिनके नाम आपको ध्यान में रखने हैं NBPGR New Delhi, FRI Dehradun, IBS Kolkata and DPPQS फरीदाबाद हर्याना के अंदर उसके बार next definition हम लोग करेंगे बीज गुणवत्ता या seed quality तो इसको हिंदी में किस प्रकार से परबाशित कर सकते हैं उननत किसम के बीज की अंकुरन क्षमता, बीज ओज, बीज स्वास्ते, बीज नमी, भौतिक शुदता वै अरवनशिक शुदता को सम्मिलित रूप से बी बीज ओज जो है उसको देखा जाता है, बीज के स्वास्ते को देखा जाता है, बीज की नमी को देखा जाता है, कितने प्रतिशत नमी है, बौतिक शुदता कितने प्रतिशत है उसको देखा जाता है, इसको देखा जाता है, इंग्लिश में इसको तुस प्रकार से डिफान कर सकते हैं